नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। जनता दल यूनाइटेड के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा आज बड़ा फैसला ले सकते हैं। दरअसल उपेंद्र कुशवाहा को लेकर चर्चा है और उपेंद्र कुशवाहा और ललन सिंह मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के बीच अनबन की जो स्थिति है वो सार्वजनिक हो चुकी है। प्रदेश अध्यक्ष ने कल जो बयान दिया और उपेंद्र कुशवाहा को लेकर जिन शब्दों का प्रयोग किया, उसके बाद उपेंद्र कुशवाहा की तरफ से काफ़ी नाराजगी है और ऐसे में उपेंद्र कुशवाहा कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं। जल्द ही उपेंद्र कुशवाहा कुछ ऐलान करेंगे, लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर, उपेंद्र कुशवाहा ने ऐलान कर दिया है इस मामले को लेकर कि आज वो बातचीत करेंगे। क्या बातचीत करेंगे, उसमें क्या ऐलान होगा, ये तो वक्त बताएगा। लेकिन उपेंद्र कुशवाहा ने कहीं ना कहीं इन चीज़ों का जिक्र किया है कि आने वाले दिनों में उनकी राजनीति कैसे चलेगी, किस ओर चलेगी। सूत्रों की माने तो उपेंद्र कुशवाहा ने आज जो प्रेस मीट बुलाई है उसमें बड़ा ऐलान किया जा सकता है पार्टी के उन नेताओं के खिलाफ जो उपेंद्र कुशवाहा के खिलाफ लगातार बयानबाजी कर रहे हैं। खासतौर पे प्रदेश अध्यक्ष को लेकर उपेंद्र कुशवाहा की नाराजगी काफी ज्यादा है। जदयू के सांगठनिक चुनाव में प्रदेश अध्यक्ष का पदभार एक बार फिर से उमेश कुशवाहा को सौंपा गया, तो इस बात को लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के सामने उपेंद्र कुशवाहा ने सार्वजनिक रूप से चिंता जाहिर की और कहा कि पार्टी कमजोर हो रही है, पार्टी को मजबूत करने की जरूरत है, हमारे कार्यकर्ता लगातार असहाय महसूस कर रहे हैं। तब जदयू से जवाब आया कि पार्टी कमजोर नहीं हुई है, पार्टी मजबूत हुई है, हमारे सदस्य बढ़े हैं। ललन सिंह ने स्पष्ट कहा कि जो भाजपा के संपर्क में होते हैं वो खुद ही पार्टी छोड़कर चले जाते हैं और इस तरह का बयान लगातार आते रहा। उपेंद्र कुशवाहा ने अपना जनता दल यूनाइटेड में हिस्सा मांग दिया और कहीं ना कहीं सदस्यता वाली जो बात रही वो काफ़ी महत्वपूर्ण रही। उपेंद्र कुशवाहा के फुले समता परिषद की तरफ से दावा किया गया कि उनचालीस लाख जदयू के सदस्य थे, बढ़कर पचहत्तर लाख हो गए और उसके बाद जदयू के सचिव की तरफ से दावा किया गया कि इस तरह का कोई मामला नहीं है, पचास हजार सदस्यता रसीद उपेंद्र कुशवाहा को दी गई थी और वो भी उपेंद्र कुशवाहा पूरी तरीके से जमा नहीं कर पाए थे। उपेंद्र कुशवाहा रसीद अपने पास ही रखे हुए हैं। अब ये जो मामला है काफ़ी बिगड़ता चला जा रहा है। ऐसे में उपेंद्र कुशवाहा ने आज प्रेस मीट बुला ली है, पत्रकारों से बातचीत करेंगे, प्रेस कॉन्फ्रेंस समझिए इसे, और बड़ा ऐलान हो सकता है। सार्वजनिक रूप से उपेंद्र कुशवाहा ने इस तरीके का प्रेस मीट पहली बार बुलाया है। अपने Facebook और अपने Twitter से इस बात को लेकर जानकारी पत्रकारों को दी है। मतलब उपेंद्र कुशवाहा आर पार के मूड में हैं, बड़ा फैसला लेंगे।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर।